हेलो एव्रीबन मेरा नाम है मीरा विस्ट और मैं आज आप लोगा सिखाने वाली हो काउंट की फेमिली ठीक है आउंट में हम क्या क्या कर सकते हैं, ए यह वन भाइ वाइवन पड़ेंगे हम लोग ठीक है आज पहले equal to sign लगाएंगे count count क्या करता है number cells वो count करता है कि जिसमें भी numbers होंगे आपके वो सब count करतेगा ठीक है इस तरीके से जैसे 20 cells दिखा रहा है अगर मुझे चेक करने से total कितने cell है select करेंगे status bar पर जाएंगे यह average दिखा रहा है count यहां पर 30 cell दिखा रहा है ठीक है तो यानि की 10 इसमें ऐसे हैं जिसमें numbers नहीं है तो देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस ठीक है तो अगर-अगर समझ लो किसी ने आप से पूछा कि मुझे वो cells बताओ जिसमें की text बढ़ा हुआ है तो आप कर सकते हैं count यह उस करेंगे count यह करेगा suppose cell को count करेगा चाहे है उसमें कोई भी value हो ठीक है 30 आगे मेरा ठीक है तो अगर मैं 30 में 20 हटाऊंगी तो मेरा क्या बच जाएगा आपका 10 that means 10 ऐसे हैं जिसमें की आपके numbers नहीं है ठीक है तो आए हो clear हो गया होगा अगर मैं इसमें से 1 भी delete करती हूँ इस तरीके से तो count की value change हो जाएगी count A की value change जाएगी क्योंकि यह जो होता है blank जो blank होता है आपका cell उसको count नहीं करता ठीक है तो blank cell को count equal to count blank count blank क्या करता है हमारे blank cells को count करता है कि आपकी sheet में कितने blank cell है तो यह आप office में check कर सकते हो कि आगर आपकी amount different आ रही है तो आप देख सकते हो उसमें कोई blank cell तो नहीं है अच्छा और साथ में ही क्या आपके जो simbos होते हैं उनको भी count करता है आपका numbers में नहीं लिया लेकिन count A नहीं ले लिया ठीक है और यहाँ पर blank cell जो दिखा रहा है वो one ही दिखा रहा है यह symbols है यह आपका किसमें आएगा इसमें आजाएगा count A में लेकिन count में नहीं आएगा तो I hope इतना clear हो गया हो आपको इसमें कोई डाउट नहीं हो मैं control Z करने के लिए यहाँ पर हम कोई value ले लेते है next हाता है आपका count पर ठीक है अगर मुझे इसमें conditions लगानी हो कि क्या count करें जैसे कि यह मेरी criteria ठीक है मुझे count करना है कि कितने products हमने ice cream के sale की है ठीक है तो यहाँ पर दिखा देगा 3 ठीक है आप इसको इस तरीके से भी कर सकते हो कि यहाँ से हम लोग क्या ज़्यादर target set कर दे कि यहाँ पर जो भी लिखा उसको count करें ठीक है तो हमने क्या किया यहाँ पर count if किया bracket लिया range मेरी table यही रहेगी यहां से ले लो यह serial number से ले लो ठीक है मैं selection कैसे कर रही हूँ यहाँ पर क्लिक कर रही है serial number shift दबाया मैंने control दबाया down arrow यूज किया then right arrow यूज किया ठीक है यह मैं आपको अल्रेडी बता चुकिए shortcut keys में सारा ठीक है कॉमा लगाया अब हमने यहां से क्या लेना ice cream का criteria लेना ठीक है आप चाहँ तो tats राड्रस भी लिख सकते हो ठीक है यह मैंना को बताया था अगर अब मैं यहां बनाना लिखती हूँ तो क्या होगा बनाना कितने हो शो कर देगा अगर मैं यहां पर surf लिखती हूँ तो surf कितना वो शो कर देगा ठीक है इसी तरीके से आप ice cream लिखोगे तो ice cream कितनी है वो शो कर देगा तो आप इस तरीके से भी यूज कर सकते है ठीक है next क्या आता है countives अगर आपको 2 conditions set करने हो यह 3 multiple conditions set करने हो ठीक है एक ही criteria के अंदर हम यूज कर सकते है जैसे कि समझ लो मैंने क्या किया यह मेरा criteria 1 है मैंने का count करके दिखाए किसको ice cream को समझ लो यह मैंने यहां से ले लिया ठीक है दूसरा criteria जो ice cream है उसमें इसे भी count उसको करे जिसके rate जो है 50 से उपर है rate यह नहीं है इसका 50 से उपर है इसका 50 से उपर है तो इस तरीके से हम count if use कर सकते है ठीक है function की के through देख लो इसे मुझे formula लिखने की जोतनी पढ़ती ठीक है मैं यहां पर count करके दिखा देती हूँ ठीक है आपको इसे function याद करने की जोतनी है formula याद करने की जोतनी है इसमें आपको सिर्फ raise देनी है और यह आपने आपको set कर देगा यह selection किया चाहिए अगर आप self से लिख रहे हो तो आपको double quotes के अंदर लिखना पड़ेगा ice cream ठीक है यहां पर साथ में result भी आते रहते है तो इस थरीके से आपको यह एक निकल गया single criteria set हो गया okay अगर मुझे multiples चीह है तो मैं यहां से क्या use करूँगी count ifs count ifs यह होना भी चीह है आगया आपको count ifs यहां से set करेंगे criteria one this one मुझे इसमें क्या चीह है जैसे आप नीचे क्लिक करेंगे automatically criteria generate हो जाएंगे उसमें नहीं हो रहा था उसमें क्यों नहीं हो था क्योंकि वह single condition पर चलता है यह multiple conditions पर चलता है इसलिए criteria यहां पर generate हो रहे है okay second criteria quantity ले लेते हैं ठीक है जिसकी quantity अगर numbers लिख रहे हो अब कोई भी ऐसी quantity नहीं जो 50 से होगी ice cream के अंदर यहां पर देखो क्योंकि हमने particular number लिख है तो यहां पर 50 से उपर कोई भी 50 के बराबर कोई भी नहीं है अगर मैं 50 लिख देती तो यह वेरा set हो जाता चीक है ice cream 50 quantity sorry quantity लिखने थी ना मैंने rate लिखती है ठीक है quantity में changes है तो मैंने कहा कि मैं start कर सकती है अब मुझे एक annais में यहां पर अगर देखा जाए तो अगर मुझे यहां पर greater than less than लिखता और double course के अंदर डालते greater than 50 से उपर 0 50 से उपर क्या है ice cream quantity में यह 50 है, यह 10 है और यह 6 है अगर मैं इसको 66 कर देती तो यहां पर यह one show कर देता तो I hope इतना clear हो गया हो कोई doubt होगा तो comment section में जाके पूछे अगर आपको वीडियो अच्छे लगा तो like कीजिए share कीजिए ताकि आपको ऐसे अच्छी वीडियो मिलत रहे सब्सक्राइब करना मत भूली मेरे चनल को सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दो